जय माता दी दोस्तों।
आज हम बात करेंगे Kark rashi वालों के लिए अगस्त 2020 के तीसरे सप्ताह के बारे में। जानेंगे 15 अगस्त से लेकर 21 अगस्त तक का समय आपके लिए कैसा रहने वाला है, किस प्रकार से आप समय को प्लान करोगे ताकि आप गलतियों से बच पाओ और अपने समय को बेहतर बना पाओ। तो आइए शुरू करते हैं। बात करें 15 और 16 अगस्त की। इस समय चंद्रमा आपके 12वें भाव में प्रवेश करेंगे। इस समय आपको सेहत संबंधित कोई परेशानी हो सकती है, आपको हॉस्पिटल भी जाना पड़ सकता है और कोई खर्चा भी आपको करना पड़ेगा। डॉक्टर की सलाह आपको लेनी पड़ेगी और कुछ अन्य कठिनाइयों का भी आपको सामना करना पड़ सकता है, जैसे नींद ना आना या फिर बुरे सपने आना या फिर कॉन्फिडेंस की मात्रा बहुत ही कम रहेगी। कोई भी डिसीजन लेते समय आप बहुत ही ज्यादा समय लगा देंगे और आपके मुख्य डिसीजन भी गलत जाएंगे। तो इस समय पर आप कोई भी बड़ा फैसला ना लें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। इस समय पर आपका कुछ खर्चा भी हो सकता है और आपके फैसले भी गलत चले जाएंगे, जिससे कि आपको आने वाले समय में थोड़ी तकलीफों का सामना करना पड़ सकता है। बात करें 17 और 18 अगस्त की, इस समय चंद्रमा आपके राशि स्थान में ही प्रवेश करेंगे। इस समय पर आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी और पिछले कुछ समय से जो भी आपके हेल्थ इश्यू चले आ रहे हैं वो भी आपके दूर होंगे और आप स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से काफी अच्छा महसूस करेंगे। आपकी मेमोरी पावर काफी अच्छा काम करेगी, आपकी डिसीजन पावर भी काफी अच्छा काम करेगी। साथ ही आप अपने ऊपर भी थोड़ा सा ध्यान देंगे और पिछले कुछ दिनों में आपने जो भी गलतियां की हैं उनको आप सुधारेंगे, जिससे कि आपकी लाइफ बेटर होगी। इस समय पर आप थोड़ा सा अपने ऊपर ध्यान दीजिए, जिससे कि आप आने वाले समय में बहुत ही अच्छा कर सकें। यहाँ से चंद्रमा आपके सप्तम भाव को देख रहे हैं, तो इस समय आपकी मैरिड लाइफ अच्छी होगी। अगर मैरिड लाइफ में कोई दिक्कत चल रही थी तो वो भी आपकी दूर होगी और अगर आपको सेहत संबंधित कोई समस्या चल रही है तो उसमें आपको बहुत ही ज्यादा मदद मिलेगी। इसके अलावा मैरिड लाइफ में भी जो भी प्रॉब्लम चल रही थी जिनको लेकर आप बहुत ही ज्यादा परेशान थे, तो इन सबसे आपको निजात मिलेगी और आपका पूरा फोकस अपनी मैरिड लाइफ पर रहेगा। कहीं ना कहीं आपका फोकस अपने बिजनेस पर रहेगा और आपका बिजनेस काफी अच्छा ग्रो इस समय पर करेगा और कोई नई पार्टनरशिप भी आप बिजनेस के मामले में कर सकते हैं जो आपको आने वाले समय में बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगी। तो कुल मिलाकर अपने मानसिक स्वास्थ्य का थोड़ा सा ध्यान रखिए। चंद्रमा के राशि स्थान में प्रवेश करने से आप इस समय पर भावुक ज्यादा हो सकते हैं और इसी भावुकता की वजह से आपको थोड़ी सी समस्या भी हो सकती है। किसी दूसरे की कही बात का इतना जल्दी बुरा ना माने तो बहुत ही अच्छा समय आपके लिए रहेगा। बात करें 19 और 20 अगस्त की, तो इस समय चंद्रमा आपके दूसरे भाव में प्रवेश करेंगे। इस समय आपके पास काफी पैसा आएगा और आप बहुत ही अच्छी बचत कर पाएंगे। फैमिली के साथ अपने रिलेशन को अच्छा करने का समय है, फैमिली के साथ बॉन्डिंग बढ़ाने का समय है। तो अगर आप कोई आर्टिस्ट हैं, आप संगीतकार हैं या कोई भी क्रिएटिव स्किल आप में है तो उसका बहुत ही ज्यादा विकास होगा और आप उसके माध्यम से भी पैसा अर्जित कर पाएंगे। फैमिली के साथ आपका रिलेशन काफी अच्छा रहेगा, फैमिली का सपोर्ट भी आपको अच्छा रहेगा। तो इस समय आप जो भी खर्चा करेंगे वो अपनी फैमिली के लिए करेंगे। इस समय आप अपनी फैमिली को लेकर थोड़े से इमोशनल रहेंगे और अपनी फैमिली के प्रति काफी ज्यादा सीरियस रहेंगे और फैमिली से आपका लगाव बहुत ही ज्यादा रहेगा। यहाँ से चंद्रमा आपके अष्टम भाव को देखेंगे। अचानक से धन के लाभ की स्थिति बन सकती है।
अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा पीड़ित है तो अचानक से आपका एक्सीडेंट वगैरह होना या फिर धन का लॉस हो जाना, ऐसे संकेत भी मिलते हैं। तो कुल मिलाकर इस समय पर आप जितनी ज्यादा मेहनत करेंगे उतना ज्यादा धन आप अर्जित कर सकते हैं, आप पैसा बचा सकते हैं और जितना ज्यादा आप अपने काम पर फोकस करेंगे उतना ज्यादा आपके लिए अच्छा रहेगा। इसके साथ ही थोड़ा सा चोट दुर्घटना से सावधान रहिए और आप मेहनत करते रहिए जिससे कि आपको ज्यादा से ज्यादा इस गोचर का फायदा मिल सके। बात करें 21 अगस्त की, इस समय चंद्रमा आपके तीसरे भाव में गोचर करेंगे। ये समय आपके लिए अच्छा रहेगा। आप ट्रैवल कर सकते हैं और जो भी प्लानिंग आप ट्रैवल के मामले में करेंगे तो वो आपके लिए आने वाले समय में अच्छा रिजल्ट लेकर आएगी। पड़ोसियों के साथ और अपने भाई बहनों के साथ बाउंडिंग बढ़ाने का समय है। उनके साथ किसी प्रकार का विवाद चल रहा है तो उसे सुलझाने का समय रहेगा। आपके मन को सुकून मिलेगा और आपको भाग्य का सपोर्ट भी इस दिन रहेगा। तो यहाँ से चंद्रमा की दृष्टि आपके नवम भाव पर पड़ेगी। इस समय पिताजी के साथ आपके रिलेशन अच्छे होंगे, पिता का सपोर्ट भी अच्छा मिलेगा, भाग्य का लाभ आपको जरूर मिलेगा। और अगर आप लंबी दूरी की यात्रा की प्लानिंग कर रहे हैं तो वो भी सफल होगी। तो अगर आपने पहले से प्लानिंग कर रखी है तो आप यात्रा कर सकते हैं, आपको यात्रा से काफी लाभ होगा। इसके अलावा कोई छोटी दूरी की धार्मिक यात्रा भी कर सकते हैं जिसमें आपको विशेष लाभ होने के संकेत हैं। और जब भाग्य का सपोर्ट व्यक्ति को मिल जाता है तो कोई भी ऐसा काम जहां पर आपको सफलता नहीं मिल रही हो वहां भी सफलता मिल जाती है। तो इस समय आपको भाग्य का सपोर्ट मिलेगा जो आपके लिए काफी अच्छा रहेगा। यहाँ पर चंद्रमा की दृष्टि पड़ने से आप अपनी हायर एजुकेशन को लेकर भी थोड़े से सीरियस रहेंगे और अभी तक कोई रुकावट आ रही थी तो वो भी दूर होगी। आप अपनी स्टडी पर ध्यान देंगे जिससे कि आपकी स्टडी और भी ज्यादा अच्छी होगी। आप बहुत ही अच्छे रिजल्ट प्राप्त करेंगे। तो अगर आप कहीं पर एडमिशन लेना चाहते हैं या फिर आप कोई कोर्स करना चाहते हैं तो उसमें आपको सफलता मिल सकती है। इस समय फॉरेन ट्रेवल के चांसेस भी आपके हाथ में आ सकते हैं जो आपको बहुत ही ज्यादा फायदा देगी। तो कुल मिलाकर ये समय आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। बात करें Kark rashi वालों के लिए इस सप्ताह के शुभ अंक और शुभ रंग के बारे में, तो इस सप्ताह आपके लिए शुभ अंक रहेगा छह और शुभ रंग रहेगा सफेद। तो ये था Kark rashi वालों के लिए अगस्त 2020 के तीसरे सप्ताह के बारे में।